अगर आपको किसी और कंटेंट पर वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना भगवान शिव देवो के देव महा देव है पूरे संसा का जीवन और मरन भगवान शिव के ही अधीन है इसलिए पूजा के बाद भगवान शिव की स्तुती विशेश रूप से की जानी चाहिए तो फ्रेंट्स आपको यह स्तुती अवश्य करनी चाहिए भगवान शिव की पूजा करने के बाद अगर आपने यह मंत्र नहीं बोला तो फ्रेंट्स आपकी पूजा अधूरी मानी जाएगी भगवान की पूजा के बाद आप आरती करते हो और आरती के वक्त भी यह मंत्र नहीं बोलते हो तो भी आपकी पूजा अधूरी मानी जाएगी इसलिए फ्रेंड्स इस मंत्र का बोलना बहुत जरूरी है तभी आपकी पूजा पूरी होगी तो फ्रेंड्स मैं आपको बताने जा रही हूँ वह चमतकारी मंत्र माना जाता है माता पार्वती और भगवान शियू के विवा के समय स्वयम भगवान विष्णो ने यस्तुति गाई थी यह मंत्र है कापूर गोरं करुना वतारं संसार सारं भुजगेंद्रहारं सदाव संतं रदियार विंदे भवं भवानी सहितं नमामी तो फ्रेंड्स इस मंत्र का अर्थ भी है वह इस प्रकार है कापूर गोरं अर्थात कापूर के समान गोर अंगवाले करुना वतारं करुना के जो साक्षात अवतार है संसार सारं समस्त स्रिष्टी के जो सार है भुजगेंद्रहारं जो गले में भुजगेंद्र अर्थात सर्पो की माला धारां करते है इसका अर्थ है जो शिव पार्वती के साथ सदेव मेरे रिदे में निवास करते है उनको मेरा नमन है इस मंत्र का इस प्रकार अर्थ हुआ जो कपूर के समान गौर वर्णवाले करुना के अवतार है संसार के सार है जो अपने गले में बुजोंको का हार धारं करते है वे भगवान शियू मता भवानी सहित मेरे रिदे में सदेव निवास करे और उने मेरा नमन है ओम नमस्टिवाई